अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the new video. तो आज की सुबह MAMU KAY GHR, यहाँ हम रात को आ चुके थे MAMU KAY GHR STAY के लिए। तो यहाँ रात की वीडियो तो मैं नहीं बना पाई, यानी कि रात के व्लॉग तो मैंने डायरेक्ट सुबह से ही स्टार्ट कर दिया। यहाँ मैं प्यारा सा खूबसूरत सा बाहर का नज़ारा देख रही थी। ये एक ट्री था जो कि हमें बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था किस चीज़ का ट्री है। बहुत ही अजीब से कुछ इसमें पता नहीं क्या चीज़ थी जो लगी हुई थी, हमें बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी। तो अगर आप में से किसी को पता है ये किस चीज़ का ट्री है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके बाद यहाँ एक बॉक्स पड़ा हुआ था जिसमें कबूतर ने अंडे दिए हुए थे। फिर हम अंदर गए तो अंदर जा के पता चला कि यहाँ हमारा नाश्ता आ चुका है, हलवा पूरी। फिर इसके बाद मैंने जल्दी से प्लेट्स उठाई और यहाँ चाय भी बन रही थी साथ ही साथ। इसके बाद हमने जो है वो दस्तर लगाया। फिर हमने जो है वो सारी हलवा पूरी की शॉपर्स रख दी और यहाँ मेरी खाला जो है वो हलवा पूरी निकाल रही थी प्लेट में। कितनी मज़े की एक तो हलवा पूरी थी। हलवा पूरी देख के तो पहले ही नीयत ख़राब हो जाती है, क्योंकि इतवार का नाश्ता अगर हलवा पूरी के साथ हो जाए तो फिर तो मज़ा ही आ जाता है। इसके बाद यहाँ पे खाला ने हलवा पूरी निकाली, साथ ही साथ यहाँ पे हलवा भी आ गया था, हलवे के साथ अचार भी था। बहुत ही मज़ेदार का नाश्ता था आज तो। इसके बाद जैसे ही हलवा पूरी निकली और यहाँ पे इन लोगों ने खाना स्टार्ट कर दिया। फिर इसके बाद हमने भी जो है वो खाना स्टार्ट कर दिया और यहाँ हम नाश्ता कर रहे थे आराम से। अब मिलते हैं नाश्ते के बाद। जैसे ही नाश्ता किया फिर मामू ने कहा कि खाने में आज तो हम खाएंगे the_spice sister के हाथों की चिकन जलफ्रेजी। तो हमने यहाँ पे नाश्ते के बाद थोड़ी देर बैठे और फिर मैंने यहाँ वेजिटेबल्स कट करना स्टार्ट कर दी। वेजिटेबल्स कट करने के बाद सारी चीज़ें निकाली और फिर मैंने यहाँ पर चिकन जलफ्रेजी बनाना स्टार्ट कर दिया। यहाँ मैं बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से अपना मज़े से चिकन जलफ्रेजी बना रही थी। साथ ही साथ मेरी कज़न जो है वो थोड़े थोड़े से क्लिप्स निकाल रही थी व्लॉग में ऐड करने के लिए। और यहाँ मुझे कह रही थी कि आप ही वीडियो नहीं निकालनी, वीडियो नहीं शूट कर। मैंने कहा नहीं, आज हम व्लॉग शूट कर रहे हैं। और फिर ये पूरी वीडियो बनाने लगी। फिर मैंने इसे कहा अरे पागल, हमने तो ये वीडियो दे दी है तो पूरी वीडियो मत बनाओ, छोटी छोटी सी क्लिप्स ही बनाओ। तो फिर ये यहाँ पर क्लिप्स बना रही थी और मैं यहाँ अपना मज़े से खाना बना रही थी। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर अनियंस ऐड कर दिए। अनियंस को फ्राई करने के बाद मैं यहाँ चिकन ऐड कर दूँगी। तो पहले तो मैं थोड़ा सा पानी डाल कर अनियन फ्राई करूँगी। या मेरे अनियन फ्राई हो गए थे तो फिर मैंने इसमें चिकन ऐड की और फिर मैं आगे की जो है वो रेसिपी को फॉलो कर रही थी। बहुत ही मज़ेदार बनकर ये रेडी होती है। अगर आपने ये रेसिपी नहीं देखी तो चैनल पर जाकर सर्च करें chicken jalfrezi by the_spice sister, आपको रेसिपी मिल जाएगी।
यहाँ सारे स्पाइसेस ऐड किए और अच्छे तरीके से मैं इसको भून रही थी। साथ ही साथ दूसरी भी फरमाइश आ गई कि हमें जो है वो एक और मज़े की कढ़ाई भी खानी है। तो मेरे दिमाग में एक मज़े की कढ़ाई थी, हमने खा ला, मैंने डिस्कस किया और फिर हमने साथ ही साथ जो है वो बादशाही कढ़ाई बनाने का भी सोच लिया। यहाँ मैं चिकन जलफ्रेज़ी की जो है वो सॉस रेडी कर रही थी और यहाँ मेरा चिकन जलफ्रेज़ी रेडी हो गया। मैंने वेजिटेबल्स ऐड की और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए दम पे रखा और यहाँ मैं जो है वो बादशाही कढ़ाई की मैरिनेशन कर रही थी। मैरिनेशन करने के बाद इसको टू आवर्स का रेस्ट देना था तो मैंने यहाँ पर मैरिनेट किया और इसको कवर करके टू आवर्स के लिए रख दिया। फिर मैं थोड़ी देर के लिए नीचे चली गई। नीचे मेरे कज़न्स कह रहे थे कि कोई एक डॉग है बहुत प्यारा सा और एक कैट है तो हम जाकर देखते हैं। जैसे ही नीचे गई तो यहाँ पर तो कुछ भी नहीं था, सिर्फ ये लोग क्रिकेट खेल रहे थे। तो मैंने थोड़ी देर इनके साथ ऐसे ही गपशप मारी। इसके बाद बहुत ही बोर हो रही थी तो मैं अपनी कज़न को लेकर फिर से ऊपर चली गई। ऊपर आकर मैंने दवाई ली क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है। फिर इसके बाद हमने जो है वो बादशाही कढ़ाई बनाना स्टार्ट की और मेरी खाला ने यहाँ पे मुझे फ्रूट दे दे दिए थे, कहा कि फ्रूट्स खाओ जल्दी ठीक हो जाओगी। मेरी खाला जो है वो पर्सनली मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है, बहुत अच्छी खाला है मेरी। इसके बाद यहाँ देखें ये कढ़ाई बना थी, बहुत ही मज़े की इसकी जो है वो खुशबू थी। साथ ही साथ हमने फ्राइड राइस बनाए, चावलों का पानी बॉईल करने रखा, एक चिकन स्टॉक डाला चावलों का टेस्ट इन्हेंस करने के लिए। चम्मच से इसको जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स किया ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। इसके बाद हमने मटर निकाले, मटर फ्रीज़ किए हुए थे तो फिर हमने चावलों के पानी में ही ऐड कर दिए। अगर आपके पास बॉयल हो तो आप इस पॉइंट पर ना ऐड कीजिएगा। और यहाँ हम इसमें अभी सॉल्ट ऐड कर रहे थे, salt according to your taste, यानी कि जो चावलों का पानी होता है वो खारा होना चाहिए, यानी कि ज़्यादा नमक वाला, तभी चावल मज़े के बनते हैं। या फिर हमने चावलों का पानी में उबाल आया तो चावल ऐड किए, चावलों को बॉईल किया, बिल्कुल हमने जो है वो बॉईल कर लिया था। इसके बाद यहाँ देखिए हमारे खस्ता से फ्राइड राइस रेडी है। अंडा बनाकर हमने इसमें ऐड कर दिया था। यहाँ हमारी कढ़ाई भी रेडी हो गई। फिर हम जो है वो दस्तर पर बैठ गए खाना खाने के लिए। यहाँ हमारी बादशाही कढ़ाई, चिकन जलफ्रेजी और फ्राइड राइस रेडी थे। फिर हमने खाना खाया, बहुत सारी बातें की। इसके बाद हम घर के लिए निकल गए और यहाँ ये हम घर जा रहे थे। तो कैसा लगा आपको मेरा छोटा सा व्लॉग? जैसा भी लगा हो और अगर मज़ा आया हो तो बिल्कुल बताइएगा कमेंट में, और ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।